देखिए,
मुश्किलें बढ़ने वाली है owaisi साहब की, क्योंकि Telangana में Congress की सरकार बन गई है।
नहीं, उनकी मुश्किलें क्यों बढ़ेंगी? हम करते रहेंगे, पानी पी पी के कोसते रहेंगे Congress को, और Congress को फर्क नहीं पड़ता। हमने साबित कर दिया। देखिए, अगर वो मुसलमानों के नेता होते, वो 7 सीटों पर चुनाव सारा लड़ते हैं, पूरे हिंदुस्तान में चुनाव क्यों नहीं लड़ते? और लड़ते हैं तो क्या जीतते हैं, क्या लेके आते हैं? देखिए वो,
पूरे नहीं, नहीं, अब ये बताइए, पूरे हिंदुस्तान में, पूरे भारत में अगर चुनाव लड़े owaisi साहब, AIMIM, तो लोग उन पे टैग लगा देते हैं कि वोट कटुआ का टैग लगा देते हैं, वोट काटने के लिए खड़े हैं, उसमें भी परेशानी है। खड़ा हो तो परेशानी, ना खड़ा हो तो परेशानी, ऐसा क्यों?
देखिए इलेक्शन वो वहीं क्यों लड़ने जाते हैं जहां पे Congress जीत रही होती है? ऐसा क्यों है? ये Congress का देखिए वोट कटवा।
भाई कोई प्रतिबंध है, कहीं भी लड़े, आज़ाद है, हर कोई आज़ाद है, आज़ाद मुल्क है, आज़ाद व्यक्ति है, कोई भी कहीं से लड़े। अब भाई कोई पाबंदी लगाएगा, आप यहाँ से ना लड़ो, आप यहाँ से ना लड़ो। जिनके
चलिए, मैं कहता हूँ अच्छी बात है, चुनाव लड़ना चाहिए और Congress के गढ़ में जाके लड़े, कोई मसला नहीं है। मगर बेफजूल की बात जो वो करते हैं कि Rahul Gandhi यहाँ से,
मुसलमानों के हक की बात करना बेफजूल की बात है। हाँ?
देखिए वो अच्छे वक्ता हैं, पढ़े लिखे हैं, अच्छी बात बोलते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। मगर कहीं ना कहीं वो मुसलमानों के जिन इश्यूज को उठाते हैं उनका आज तक हल क्या निकला, मुझे ये बताइए आप। एक ये कांग्रेसी ही थे जो अंग्रेजों से लड़ रहे थे और 100 साल लड़े, जेल गए। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपनी जवानी आधी जेल में गुजारी है। अगर उनका पूरे कार्यकाल दे 11 साल जेल में रहे तकरीबन। Congress अभी भी लड़ेगी और हमें लड़ने की आदत है। देखिए, योद्धा जब भी पैदा होते हैं, सूरमा और योद्धा जब शिकस्त मिलती है, हार के बाद ही जीत होती है।
हेलो दोस्तों, इस वक्त मेरे साथ Danish Aleem Zakir नगर ब्लॉक के अध्यक्ष हैं Congress के। आइए इनसे बातचीत करते हैं। जिस तरीके से तीन राज्यों का, अ, जो चुनाव का जो परिणाम आया है, जिसमें Congress की बहुत करारी हार के बाद इनसे बातचीत करते हैं कि कहाँ चूक हुई, कहाँ पर जाकर के मेहनत में कमी रही और क्या गलतियाँ रही हैं, जिसमें Congress जहाँ पर एक तरफा जीत का दावा कर रही थी, वहीं पर जो है राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में Congress की करारी हार हुई है। आइए बातचीत करते हैं कहाँ चूक हुई है। जिस तरीके से Congress का दावा था कि वहाँ पर जो राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में जो है सरकार बनाने जा रही है थी Congress, ऐसा वो दावा था Congress का। लेकिन जब परिणाम आया, रिजल्ट आया 3 दिसंबर को, तो इसका कुछ उल्टा दिखाई दिया। बिल्कुल भाजपा वहाँ पर सफलता हासिल करते हुए सरकार बनाने में कामयाब हो गई।
देखिए, हमने तो जब ही कहा कि जब हमें 9 में से 5 ओपिनियन पोल्स ने, एग्जिट पोल्स ने हमें कहा कि हम जीत रहे हैं, तो ये तो मीडिया कह रहा था, ओपिनियन पोल्स कह रहे थे, एबीसी चैनल कभी कि Congress जीत रही है, प्रचंड बहुमत से जीत रही है। हमने मेहनत भी की, मेहनत में कार्यकर्ताओं की कोई कमी नहीं, हमारे नेताओं ने मेहनत की। अब अचानक ऐसा क्या हुआ कि ओपिनियन पोल फेल हो गए? और, और देखिए, हम बहुत बुरी तरह नहीं आ रहे हैं, कोई डबैकल नहीं हुआ है कि हम मात्र 2 सीटों पर सिमट कर रह गए हों। राजस्थान में जिस हिसाब से लड़कियों के लिए योजना थी और वो थी अपना जो उनका इंश्योरेंस था मेडिकल का गरीब लोगों के लिए, जन कल्याण योजना है, वो सुपरहिट थी और कहीं ना कहीं लोगों से पसंद कर रहे थे। यूट्यूब चैनलों के माध्यम से हमने देखा कि लोग किस कदर कांग्रेस को बढ़ चढ़ के वोट देने को तैयार थी और सपोर्ट थी और हम जीत रहे थे। यही बात सब एग्जिट पोल भी कह रहे थे। राजस्थान, मध्य प्रदेश को फंसा हुआ बताए थे, छत्तीसगढ़ तो हम जीते हुए थे।
जीत रहे थे और हार गए।
तो देखिए कहीं ना कहीं जो अंडर करंट या तो फिर मीडिया भी नहीं समझ पाया, तो ये तो कुछ ऐसा खेल हुआ जो पूरा हिंदुस्तान ही नहीं समझ पाया।
नहीं, नहीं, वही तो समझने की जरूरत है, आखिर कहाँ कमी रही। आप जिस तरीके से बता रहे हैं, योजनाएँ काफ़ी बिल्कुल स्ट्रांग, काफ़ी लोग पसंद कर रहे थे, फिर उसके बाद जो है लोगों ने भाजपा को क्यों चुना?
देखिए लोगों ने चुना या लोगों से चुनवाया गया, ये दो अलग अलग बातें हैं।
नहीं, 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 हार, आ, नहीं, आप कांग्रेसियों में यही एक कमी है, हार को एक्सेप्ट नहीं करते, यानी कि पूरा पूरा ठेकरा, अ, डाल देते हैं कि जबरदस्ती वोट किसी को कोई नहीं डलवा सकता। और रही बात, अ, बहुत से लोग आवाज़ उठाते हैं ईवीएम का खेल है, तो एक बार बताइए ईवीएम का अगर खेल होता तो तेलंगाना में कांग्रेस की सरकार बनी है, वहाँ क्या ईवीएम नहीं था?
मैंने ईवीएम की आपसे बात ही नहीं,
नहीं, नहीं, बहुत सारे कांग्रेसी नेता बयान दे रहे हैं, बयान दे रहे हैं कि बिल्कुल री इलेक्शन करवाया जाए। भाई अगर आपको किसी की जीत हजम नहीं हो रही है, आप जीत गए ठीक है, भाजपा जीत गई तो ईवीएम का खेल है, ये क्या है? अब ये पुराना हो चुका है।
नहीं, ईवीएम की बात मैं आपसे कह ही नहीं रहा, मैं पूरी बात समझने की कोशिश कीजिए। आप देखिए जब पोस्टल बैलेट खुले दोनों स्टेट में, राजस्थान में मध्य प्रदेश में, 60% हमारे फेवर में थे पोस्टल बैलेट। ये तो आपने टीवी पे देखा ना, सबने देखा, और हम जीत रहे थे दोनों स्टेट में, हमारे पोस्टल बैलेट 60% अबव चल रहे थे हम। अचानक जब ईवीएम खुलता है तो ईवीएम में वो 60% तो पहले बराबर करती है भाजपा, फिर और हमें पीछे छोड़कर चली जाती है। तो अब ये मैं ईवीएम पे दोष तो नहीं देता, कहीं ना कहीं देखिए 15,000 कंप्लेंट हुई हैं इलेक्शन कमीशन के पोर्टल पे मध्य प्रदेश में कि ज़बरदस्ती वोट डलवाए गए हैं। एक, एक वीडियो भी चल रही है आपके पास होगी शायद वो, कि एक आदमी और लोगों के वो बटन दबा रहा है मध्य प्रदेश में। तो देखिए दल बल का प्रयोग तो होता है और ये इन्होंने किया है और इलेक्शन जीत गया और जो जीता वही सिकंदर, ये तो मीडिया भी कहेगा, सभी कहेंगे। फिलहाल देखिए हमने कोशिश की, हमने जनता का आशीर्वाद है, ऐसा नहीं है कि जनता का आशीर्वाद नहीं है। हम जहां भी चुनाव हारे हैं, आप वोटों का डिफरेंस देखिए, हम एज पे जाके हारे हैं। हम जबर, हमें ये नहीं हुआ कि हम सिर्फ मा-,
नहीं, हाँ, यही तो मैं जानने की कोशिश कर रहा हूँ कि हार की वजह क्या रही।
देखिए कुछ वजूहात जो मुझे दिखती हैं सामने, जैसे मध्य प्रदेश में हमारे पास एक गोल्डन कार्ड था जिसमें हम लड़कियों को और बहनों को, जैसे जो लाडली योजना चलनी थी, हम, हम भी ढाई हज़ार रुपये देने की प्लानिंग थी कांग्रेस की, वो शायद वक्त से पहले, और ये आचार संहिता लगने के बाद घोषणा हमें करनी थी कांग्रेस को, कहीं ना कहीं चूक हो गई और वो बात हमने चुनाव से काफ़ी पहले लीक हो गई, मन से कुछ लोगों ने कह दिया कि हम देंगे और शिवराज जी ने उसको भुना लिया और लाडली बहना योजना उन्होंने लागू कर दी, क्योंकि उस टाइम आचार संहिता नहीं लगी थी और उनके वहमो गुमान में बात नहीं थी कि कांग्रेस ऐसा कर सकती है। तो एक गलती है, इस पे विचार मंथन हम कर रहे हैं कि हमसे कहाँ चूक हुई, क्योंकि ये हमें आचार संहिता लगने के बाद घोषणा करनी थी ताकि सरकार इसे इम्प्लीमेंट ना करा पाए। तो सरकार ने क्या किया, चूंकि बात पहले लीक हो गई तो सरकार ने सारे सेक्रेटरीज को बिठा के एक मीटिंग करी और सबके नंबर मंगाए और लाडली बहन योजना लागू कर दी, जिसपे फिर वो भी कुछ नहीं कर सकता इलेक्शन कमीशन, क्योंकि आचार संहिता लगने से पहले हुआ। तो ये एक चूक, चूक है और ह्यूमन एरर है, ये तो इस पर विचार मंथन किया जाएगा और इस पर काम पार्टी कर रही है।
अच्छा, ये कहाँ तक सही है कि लोग कह रहे हैं कि ज्योतिरादित्य सिंधिया भाजपा में गए तो नाराज़ होकर गए, क्योंकि जनता ज्योतिरादित्य सिंधिया को सीएम फेस देखना चाहती थी, लेकिन कमलनाथ जो है सीएम बन गए, तो इस वजह से नाराज़ होकर भाजपा में चले गए, तो ये कहाँ तक सही है?
भाई ज्योतिरादित्य सिंधिया साहब को कांग्रेस ने बहुत सम्मान दिया, बड़े नेता थे पार्टी के, राहुल गांधी जी के करीबी थे, मगर कहीं ना कहीं वो अपने आप को सेल्फ गवर्नेंस समझने लगे थे। प्रॉब्लम क्या होती है नेताओं में, ये अपने आप को बहुत बड़ा, पार्टी से बड़ा समझने लगते हैं। तो जिस दिन ये अपने आप को पार्टी से बड़ा समझने लगे, यूपी के प्रभारी भी रहे, सारे पद बड़े बड़े मिले, तो इनको लगा कि मुझे कांग्रेस छोड़नी चाहिए, क्योंकि आप पार्टी से बड़े नहीं हो सकते। देखिए कोई भी पार्टी हो, पार्टी से बड़ा कोई नेता नहीं हो सकता।
आपको नहीं लगता कि कांग्रेस से गलती हुई, क्योंकि यूथ है, एक नौजवान नेता है, अगर वो एक मुख्यमंत्री के तौर पे आते तो जनता भी पसंद करती है। मध्य प्रदेश के जनता भी चाहती थी कि ज्योतिरादित्य सिंधिया सीएम बने मध्य प्रदेश का, तो अगर कांग्रेस बना देती तो वो भाजपा में जाते नहीं। तो आपको नहीं लगता कि कांग्रेस ने भी कहीं ना कहीं गलती करी है?
नहीं नहीं, कांग्रेस ने गलती यूं नहीं की, गलती ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कर दी, उन्होंने ज़्यादा जल्दी कर दी। देखिए वो अपने आप को बहुत बड़ा और तेज़ो तर्रार नेता समझने लगे थे और उन्हें लगा था कि मध्य प्रदेश के मालिक वही हैं। अब भाजपा में जाकर उनको क्या मिला आप ये बताइए। वो बने उड्डयन मंत्री, ना जहाज अपना ना एयरपोर्ट अपना। ऐसा मंत्री कहीं देखा है जिसके पास ना एयरपोर्ट है, ना हवाई जहाज है, ना एयरलाइन है, कुछ भी नहीं है, और वो मंत्री है। उनको भाजपा ने उनकी औकात दिखा दी, साइड लाइन कंप्लीटली कर दिया, और ना तो वो चीफ मिनिस्टर बनना है मध्य प्रदेश के और ना शिवराज मामा बनना है। मजे की बात यह है।
कांग्रेस हार गई मध्य प्रदेश में, समझ रहे हैं? ज्योतिरादित्य सिंधिया भाजपा में गए, मेहनत की होगी भाजपा के लिए, जनता वहां के आवाम वहां पर ज्योतिरादित्य सिंधिया को के भी फैन फॉलोइंग काफी ज्यादा है वहां पर। तो कांग्रेस हार गई है मध्य प्रदेश में, अब तो एक्सेप्ट कीजिए।
नहीं नहीं, हार तो सर माथे पे एक्सेप्ट है, जनादेश है, हम इसको मानते हैं, अच्छी बात है, अगली बार फिर मेहनत करें। देखिए सबसे पहले तो बता दूं, कांग्रेस एक विचारधारा है और अभी ये तो आठ नौ साल दस बारह साल हुए हैं मोदी सरकार को। हम तो अंग्रेजों से लड़े हैं, कहाँ थी भाजपा जब हम अंग्रेजों से लड़ रहे थे? ये तो माफीनामे लिख रहे थे, सावरकर जी पैर पकड़ते अंग्रेजों के, मुझे माफ कर दो। ये कांग्रेसी ही थे जो अंग्रेजों से लड़ रहे थे और सौ साल लड़े, जेल गए। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपनी जवानी आधी जेल में गुजारी है, अगर उनका पूरे कार्यकाल दे ग्यारह साल जेल में रहे तकरीबन। कांग्रेस अभी भी लड़ेगी और हमें लड़ने की आदत है। देखिए योद्धा जब भी पैदा होते हैं, सूरमा और योद्धा जब शिकस्त मिलती है, हार के बाद ही जीत होती है।
बात बताइए, राजस्थान में कहाँ कमी रही जो हार गए कांग्रेस?
मैंने आपको बताया राजस्थान एक पेंडुलम स्टेट है जो एक बार उधर जाता था, एक बार इधर आता था। इस बार मगर जन कल्याण योजनाओं के तहत हमें उम्मीद थी कि इस बार हम रिटेन करेंगे और हम नहीं रिटेन कर पाए। कहीं ना कहीं जो राजपूत वोट था, जो पिछली बार अनंत पाल के मर्डर के बाद भाजपा से अलग हुआ था, वो राजपूत वोट वापस आया, क्योंकि वो जो टेलर मारा गया था उसको उन्होंने काफ़ी कैपिटलाइज किया।
कन्हैया कुमार,
कन्हैया कुमार के मैटर को उन्होंने कैपिटलाइज किया, तन से जुदा के नारे चलाए। देखिए, भाजपा से लड़ना बहुत अलग खीर, टेढ़ी खीर है, बहुत अलग है। तो सबसे पहले अभी समझने की कोशिश कीजिए कि भाजपा ने एक बहुत छोटे से मुद्दे को, कन्हैया कुमार जिसको मुआवजा भी दिया गया, जिसके घर वालों को नौकरी भी दी गई और जिन लड़कों ने उसे मारा था उनको जेल भी हुई, सजा भी हुई। मगर भाजपा ने व्हाट्सएप ग्रुप के द्वारा गांव-गांव में ये बात फैलाई कि कन्हैया कुमार के घर वालों को कुछ नहीं मिला, ना नौकरी मिली ना मुआवजा मिला। लोगों ने उस पर विश्वास किया। तो भाजपा जो है बहुत छोटे इवेंट को एक बहुत बड़ा हाईलाइट करने में कामयाब क्यों रहती है कि गोदी मीडिया उनके साथ है, नैरेटिव वही चलता है।
छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ में क्या जादू चला, भाजपा वहां पर सरकार बनाने में कामयाब हो गई। अब छत्तीसगढ़ के बारे में बता दीजिए।
चलिए देखिए, छत्तीसगढ़ में हुआ क्या कि भाजपा ने छत्तीसगढ़ में एक अलग पॉलिसी हिंदुत्व की चलाई। साहू जो मारा गया वो चार परसेंट मुसलमान उस एरिया में रहते हैं जहाँ की ये बात है। तो इन्होंने चार परसेंट मुसलमानों से पूरे एक समाज को डरा के, जबकि साहू के परिवार को कांग्रेस सरकार ने नौकरी भी दी, मुआवजा भी दिया, मगर भाजपा ने उसी के बाप को टिकट दे दिया और नैरेटिव ये चलाया कि मुसलमान आ जाएंगे, मुसलमानों ने उसे मारा है और यहाँ पे जिहाद होगा, ये होगा। तो हिंदुत्व का नैरेटिव बहुत जम के चला। कहीं ना कहीं छोटे इवेंट को, छोटी सी घटना को बड़ा इवेंट बना के और गोदी मीडिया के माध्यम से हाईलाइट करके ये उसको आउटशाइन कर देते हैं आपकी सारी मेहनत को। देखिए, जब तक स्वतंत्र प्रेस नहीं होगा, आम जनता तक हमारी बात नहीं जाएगी, तो गोदी मीडिया छोटी सी बात को बहुत बड़ा बना के इनको केटर करेगा और लोग उसका मतिभ्रम का शिकार होंगे।
Telangana में कांग्रेस की सरकार बन गई, लेकिन कांग्रेस के विधायक जितने भी जीते उसमें एक भी मुस्लिम फेस नहीं है, ऐसा क्यों?
क्यों अजहरुद्दीन साहब नहीं है क्या? मोहम्मद अजहरुद्दीन नहीं है? राहुल गांधी के साथ ऑटो में बैठ के नहीं घूमे अजहरुद्दीन साहब?
जीत, जीत की बात हो रही है, एक भी मुस्लिम फेस ऐसा नहीं है जो विधायक बन करके आए, जीत हासिल हुई है, जीत की बात हो रही है।
भाजपा का जो एक
अब
हाँ, जीत की बात ही कर रहा हूँ। कहीं ना कहीं ये भाजपा का जो नैरेटिव सेट किया जाता है ना, जो नागपुर से चलता है कि मुसलमानों को ये नहीं दिया। देखिए, Telangana में हम जीत के आए हैं और अभी बहुत मौके हैं, दर्जा प्राप्त मंत्री भी लोग बनेंगे, मुस्लिम भाई जो काबिल हैं, जिनके अंदर लियाकत है, सदाकत है, वो आगे आएंगे, उनको मौका दिया जाएगा। देखिए, Telangana में यंग ब्रिगेड थी और Telangana का पहला चुनाव था जो राहुल गांधी डायरेक्ट लड़ा रहे थे। उन्होंने एक यंग लड़के को उसकी जिम्मेदारी दी और एक यंग लड़कों की टीम ने मिलकर वहाँ टीम खड़ी की और वो चुनाव दस साल पुरानी सरकार को हरा के जीते और पूर्ण बहुमत की सरकार बनी। तो कहीं ना कहीं राहुल गांधी की काबिलियत तो साबित होती Telangana से कि वहाँ पे बड़ी अच्छी मेहनत हुई और युवाओं ने कमाल।
Telangana में कांग्रेस की सरकार बन गई, owaisi साहब लगातार कांग्रेस के लिए कहते रहते हैं, कांग्रेस के खिलाफ बोलते रहते हैं, तो क्या लगता है आपको क्या owaisi साहब के लिए मुश्किलें बढ़ने वाली है?
नहीं देखिए, owaisi साहब तो बेचारे पहले हमारे साथ ही थे भाई, दो हज़ार तेरह तक तो यूपी गठबंधन का हिस्सा था।
अभी की बात करें, अभी
मैं आपको उनकी पृष्ठभूमि बता दूं ना, उनके वालिद साहब भी कांग्रेस के सपोर्टर थे और गठबंधन में रहते थे और अच्छी मलाई खाई उन्होंने कांग्रेसी सरकारों में। पचास पचास पैसे गज में जो ज़मीनें लेके तो उन्होंने हॉस्टल वो अस्पताल और वो बनाए, मेडिकल कॉलेज वगैरह, वो ये मत भूलिए यूपीए की देन है, यूपीए ने ही दिए थे।
अब उनकी मजबूरी ये है कि अगर वो कांग्रेस को सपोर्ट करेंगे तो भाजपा आजम खान की तरह उनकी यूनिवर्सिटी तोड़वा देगी, सील करा देगी सारी। तो बेचारे कहीं ना कहीं मजबूर हैं और होना भी चाहिए।
नहीं, मुश्किलें बढ़ने वाली है उसी हिसाब की, क्योंकि तेलंगाना में कांग्रेस की सरकार बन गई है, मुख्यमंत्री कांग्रेस के होंगे, कांग्रेस का राज्य है।
देखिए नहीं, उनकी मुश्किलें क्यों बढ़ेंगी? देखिए, हमारी तो कोई ज़ाती, कांग्रेस की ज़ाती दुश्मनी तो है नहीं, और वो अपना काम करते रहेंगे, पानी पी पी के कोसते रहेंगे कांग्रेस को, और कांग्रेस को फर्क नहीं पड़ता। हमने साबित कर दिया। देखिए, अगर वो मुसलमानों के नेता होते, वो सात सीटों पर चुनाव सारा लड़ते हैं, पूरे हिंदुस्तान में चुनाव क्यों नहीं लड़ते? और लड़ते हैं तो क्या जीतते हैं, क्या लेके आते हैं? देखिए वो,
पूरे नहीं, नहीं, आप ये बताएं, पूरे हिंदुस्तान में, पूरे भारत में अगर चुनाव लड़े owaisi साहब, AIMIM, तो लोग उन पे टैग लगा देते हैं कि वोट कटुआ का टैग लगा देते हैं, वोट काटने के लिए खड़े हैं, उसमें भी परेशानी है। खड़ा हो तो परेशानी, ना खड़ा हो तो परेशानी, ऐसा क्यों?
देखिए इलेक्शन वो वहीं क्यों लड़ने जाते हैं जहां पे कांग्रेस जीत रही होती है? ऐसा क्यों है? ये कांग्रेस का देखिए वोट कटवा,
भाई कोई प्रतिबंध है, कहीं भी लड़े, आज़ाद है, हर कोई आज़ाद है, आज़ाद मुल्क है, आज़ाद व्यक्ति है, कोई भी कहीं से लड़े। अब भाई कोई पाबंदी लगाएगा, आप यहाँ से ना लड़ो, आप यहाँ से ना लड़ो, जिनकी जितनी जो है क्या ना संख्या उतनी, आपने कहा ना, उसकी उतनी हिस्सेदारी।
चलिए मैं कहता हूँ अच्छी बात है, चुनाव लड़ना चाहिए और कांग्रेस के गढ़ में जाके लड़ना कोई मसला नहीं है, मगर बेफजूल की बात जो वो करते हैं कि राहुल गांधी यहाँ से
मुसलमानों के हक की बात करना बेफजूल की बात है।
नहीं नहीं, मुसलमान के हक की बात के हम नहीं करते।
हाँ?
आप बताइए मुसलमान के हक की
नहीं, नहीं, owaisi साहब अगर करते हैं मुसलमानों के हक की बात, मुसलमानों पे जहाँ भी कुछ भी जुल्म होता है या कुछ भी अन्याय, अन्याय होती है, तो क्या वो अगर आवाज़ उठाते हैं, एक देश के सब में बड़े स-, जो है पंचायत पार्लियामेंट में आवाज़ उठाते हैं, गरजते हैं, दहाड़ते हैं, तो क्या ये गलत बात है?
देखिए वो अच्छे वक्ता हैं, पढ़े लिखे हैं, अच्छी बात बोलते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, मगर कहीं ना कहीं वो मुसलमानों के जिन इश्यूज को उठाते हैं उनका आज तक हल क्या निकला मुझे ये बताइए। आप एक इशू उठाइए, आप उसे बोलिए, मगर फिर आप उसको फॉलोअप तो कीजिए, फॉलोअप करके उसको उसके अंजाम तक पहुंचाइए जो आप करने के लिए खड़े हुए थे।
फिर मैं एक सवाल लेते हैं कि 2024 का चुनाव बिल्कुल करीब है, 2 से 3 महीने रह गए मुश्किल से। इसमें जिस तरीके से भाजपा भी दावा कर रही है कि प्रचंड बहुमत से 2024 में सरकार बनाने जा रही है, क्या लगता है कि 2024 में भी मुंह की खानी पड़ेगी कांग्रेस को?
देखिए 2024 संसद का चुनाव है, बड़े मुद्दों का चुनाव है और अलग चुनाव होगा। कहीं ना कहीं 2024 की तैयारी मैं मानता हूं कि कांग्रेस को और हमारे घटक दलों को जो हमारे साथी हैं, हमें आज ही से और अभी से शुरू करनी पड़ेगी। इनका जो एक नैरेटिव है नफरत का, देखिए मैं शुरू से एक बात कहता हूं, राहुल गांधी जी जो बात कहते हैं वही मैं कहता हूं, भाजपा को हराना, आप मोदी और भाजपा को हराने की मत सोचिए, आप नफरत को हराने की सोचिए। देखिए नफरत हार जाएगी, भाजपा अपने आप खत्म हो जाएगी। हिंदू मुस्लिम एकता पे
आप तो 3 राज्य हार गए।
हमने इससे बड़ी हार देखी है। हमारी तो नेता इंदिरा गांधी जेल भी गई थी, कांग्रेसी घर घर से उठाए गए थे।
तो 2024 में क्या लगता है कांग्रेस जनता का एतमाद हासिल करने में कामयाब हो पाएगी?
कांग्रेस को जनता का एतमाद हासिल है, बस अब हमें जनता के बीच जाना। हमारे नेता राहुल गांधी जनता के बीच हैं, मगर यहाँ मेरी गुजारिश अपने बड़े नेताओं से भी होगी, जो रीजनल बड़े नेता हमारे स्ट्रांग होल्ड बने बैठे हैं, वो भी कम से कम सड़कों पे आके गरीब आवाम के बीच आएँ और अपना पक्ष रखें।
बहुत शुक्रिया। मेरे साथ दानिश अलीम जो ब्लॉक अध्यक्ष जाकिर नगर के कांग्रेस के, इनसे बातचीत हो रही थी जिस तरीके से तीन राज्यों में कांग्रेस की हार हुई है और 2024 के इलेक्शन में भी बात हुई है। क्या लगता है कि कांग्रेस की जैसे तीन राज्यों में राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में जिस तरीके से कांग्रेस की हार हुई है, 2024 के इलेक्शन में क्या लगता है जनता को एतमाद हासिल कर पाएगी कांग्रेस? क्या लगता है 2024 में कांग्रेस सरकार बना पाएगी? क्योंकि ऐसे में बहुत मुश्किल होगा, क्योंकि तीन राज्य, वो भी बड़े राज्य राजस्थान और मध्य प्रदेश और एक छत्तीसगढ़ जो है वो कांग्रेस हारी है। तो दर्शकों कमेंट करके अपनी राय बताएं, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।